हलो दोस्त एक छोटा सा कॉमेंट है लोगों का लेकिन बहुत इंपोर्टेंट कॉमेंट है अराथी गुरूप D 2023 में बिलासपूर ने पहला कंसिलेशन लिस्ट जारी कर दिया है उस लिस्ट के इंसाब से पहले CCA का कंसिलेशन जादा हुआ है जिसमें 12.4.2019 से पहले का NCBT पास होना या एकजाम में बैठना अगर नहीं है तो उन कंडिडेटों को बाहर किया जा रहा है जो एक तरीके से कह सकते हैं कि जोब हाँ से हाते हाते CCA के लिए मुश्किल हो रही है लेकिन जो कंडिडेट थोड़े नंबर कम से सेलेक्शन नहीं हुए है वो कंडिडेट है सोच रहे है कि मेरा अब कम से कम कुछ तो चांस मिल रही है तो इसमें किस को बेनफिट मिलेगा किस कमुनिटी को बेनफिट मिलेगा और किस को जादा बेनफिट मिलेगा तो सबसे पहले देखिए CCA का reservation आप समझेंगे तो देखिए हम कुछ नहीं बदल सकते हम reservation और जो government की rule है उसके हिसाब से ही बात करेंगे तो CCA में जो rule है इसमें इनका reservation था और dental reservation अगर CCA की मालिजे 300 seat है और 300 candidate अगर UR का qualify कर गया तो UR का seat ले जाएंगे 300 अगर OBC के qualify कर गये तो OBC के ले गये example आपने देखा ही होगा 300 EWS के pass कर जाएंगे तो EWS के ले जाएंगे और जैसे AC का pass कर जाएं या ST community के 300 pass कर जाएं तो सारी सारी seat उनी को मिल जाती है लेकिन हमेशा ऐसा सही होता नहीं है कि 300-300 एक ही community में हो हाँ OBC और AC community में बहुत हुए थे तो इनको तो benefit मिलेगा लेकिन सवाल अब लोगों का comment में यह है comment में यहां देखिएगा पहले तो पहले मैं दिखा दूं कि जो detail आया था उसको आप देख लिजे थोड़ा सा तो यह detail आया था मैंने इसको दचिन पूज मद्रेदेवे कंडिडेचर कैंसिल हुआ है तो गेंदम किलियर लिखा है किसी से छूपके नहीं लिखा है यह CCA कंडिडेट को कंडिडेचर कैंसिल किया जाता है जो CCA का माप डंड पूरा नहीं कर रहे है यानि एज क्वेशनल क्वालिपेकेशन से यह कि हम लोगों का दिकत हो गया यह अभी मेडिकल अस्टेटस में है उसके बाद अपसेंट हो गये normal candidate उनका लिस्ट है और उसके बाद CCA वाले डिड़ेट अपसेंट हो गए वो भी है 19 लोग यानि 19 लोग ऐसे छोड़ गए 40 लोग ऐसे हो गए सिसे के कितने पोस्ट होगे तो सिसे के आप जोड़ेंगे तो चीते साथ में से एक कम 69 या 59 का है 59 पोस्ट के लिए लोगों को उमीद है कि किसको मिलेगा उसके बाद पी डेवलो डिए एपसेंट है बगेरा और पी डेवलो डिड़ का कुछ टेकनिकल इसु है जो सुटेबल नहीं है उनका लीस्ट है टोटल लीस्ट में नाम बातर लोगों का नाम है अब बातर में से देखकें बातर सीट तो किसी ने किसी को मिलेगी और बारा सीट आए कि जैसे यूर का तीन कंडिडेट ए डब्लू एस का तीन एसी का सोला एस्टी का 11 और जो ओवी सी के चोवन बच्चे हुए कंडिडेट हैं इन सारे कंडिडेटों को के सीट किसको मिलेगी सवाल यहां से शुरू होता है और सवाल का एंसर भी यहीं से देना होगा कंडिडेट है एड़केशन आजा इन्होंने पूछा है कि जीस जोन में सीचिय का कटफ मिनिमूम गया है डिबी के लिए अगर उस जोन में सीचिय का कंडिडेट किसी रेजिन से फाइनल में सेलेक्शन नहीं होता है तो सेकंड डिबी के कटफ का क्या आस्पेसल परभाव सब्सक्राइब इनको कैसे कंडिडेट था उसमें सीच चला जाएगा अभी की बात में हमने बिलासपूर की बात कर रहे है तो बिलासमूम में एक कितने कंडिडेट थे तीन थे EWS के कितने थे तीन थे आपका AC के कंडिडेट के कितने 16 थे और ST के 11 थे और OBC के 54 कंडिडेट थे यह सारे post respective community के चला जाएगा और respective community में जैसे माली यह UR में 3 कंडिडेट को लेना है कट अप पहले 70 गया था तो अगला जो कंडिडेट तीन नमबर लेने के बाद 69.999 या जो नमबर होगा उस नमबर पे कॉल कर लेगा समझ गए अब वहां के कंडिडेट सुरू हो जाएगा ना कि CCA के नमबर से जोड़ा जाएगा उसी तरह EWS में जो उसके नीचे वाले कंडिडेट होंगे उनका लेगा उसी तरह OBC में उसी तरह AC में उसी तरह HT में यह नहीं समझे कि यह जो बेकेंसी है सारा ओपेन में चला जाएगा क्योंकि यह कंडिडेट का होरिजेंटर रिजर्वेशन ता आपने कम्मुनिटी में क्वालिफाई किया है तो कम्मुनिटी में सीटे जाएगी यानि सिंपल सी बात है कि CCA का जो 16 RRC का है एक तो CCA 50% पास हुए थे जितने सीट थी अब 50% में भी करीब करीब 5-10 या 15% तक कंडिडेट जो CCA का वेकेंसी है उसके रिस्पेक्ट में बता रहा हूँ यह 5-10-15% सीट अभी भी कैंसीलेशन में जाने वाला है और यह सारे RRC में होगा तो सबसे ज़्यादा बेनफीट जो हमने पिछली वीडियो में बात करी चुके है और लेडी आपने देखी रिखा होगा कि सबसे ज़्यादा जो बेनफीट होगा ओभी सी का और यह सी का होगा क्योंकि इन ही कंडिडेटों ने मुंबई और कई सारे RRC में ज़्यादा क्वालिफाई कर गये थे तैंक्यू धन्यबाद